कि है लो बच्छों कैसे हो मीद करता हूं अच्छे ही होंगे मैं हारी जावेद और आज में क्लास 11 की केमेस्ट्री एक्स वीडियो लेने जा रहा हूं इससे पहले मैं डेंसिटी तक कबर कर दिया था डेंसिटी बराबर मास पार वह लो ठीक आगे चलते हैं टेंप्रेचर की मेजर्मेंट आफ और इनको इनकोंले मेजर्मेंट कितना है उसको मेजर्मेंट करने काम करते तरीके चोटेसे जरीये से इसको मापने के लिए कुछ पैमानों को यूज किया गया जो पैमाना जो कौन-कौन से हैं तो पहला है क्या करेंगे क्या करेंगे क्या करेंगे 273.15 करेंगे तो क्या करेंगे करेंक दिया है तो क्या करेंगे डिए तो और श्राइट पर आवगा 273.15 नहीं जो रहेंगे माइनस 273.15 कर देंगे तो डिकरी से लिए हुआ इस विए ओच्छीर स्टीजियों से डिगेरी से ऑच्छीर से कल्वाइन तो चाहिए प्स्टिक अब क्या है इन तो कुर्ण शेंच करने का इन प्रदेट कहते बेंड निहां किता हो जाएगा प्राब्लम इसमें कोई प्राब्लम इसमें एक तो क्लियर होगे कर दिए से चीज़ एट पड़ें सभी यह जीनिक में पड़ें हो अगला चलते हैं सांटिफिक नोटेशन न संथा धीन रिशकन और सब्सक्राइब कि अन्ट है इस बढ़े-बड़े वैल्व को छोटे-चोटे वैल्यू की फॉर्म में लिखेना घुगां सब्सक्राइब जैसे हम उसे पढ़ते हैं एक दो तीन पढ़ जाए मास आफ अब बड़े वैलू मास आफ ले लिजिए ठीक है इसको कैसे हम वैलू को सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो क्या रहेंगा इसको पड़ेंगा नहीं सकते हैं या वान इकू टेंट पार्ट नहीं सकते हैं तो बड़े वैवानों को बड़े वैलू को छोटे फार्म में लिखना ही क्या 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 लाता है सांटिफिक नोटेशन क्या रहता है इसका जो वैलू होती है इसके पावर होती है फर्मुला होते है न इतुन इंटीक पावर तो को प्रावल समय विख तो प्रावलिसमें 0.000 163 1, 2, 3, 4 1.60 10 to the power minus 4 0.2 2 into 10 to the power minus 1 0.02 2 into 10 to the power minus 2 कि इसा बेसिक चीज है जीसा आगी जैसे आगी जैसे आगी इसको लिखना है नहीं तो इनके प़ूर ती होरी समझ में रहें जैसे आगी 5000 इसको लिखें देखा रहें इसे आगे 0.009 क्या लिखेंगे इसको एक दो थी 9.0 कितना हो जाएगे वाइनस त्री प्राब्म में इसमें क्लियर हो देख्राब्म आगे चलते हैं कुछ एक्जाम्पल करिएगा इसे 566 जिए प्राब्म इसमें कि अगर्टेक्ट नूटेशन समझ में आए कोई प्राब्म इसमें एक्सरसाइज कोश्चन है एक्सरसाइज नंबर है आपका बता रहें आपको कि अगला टाप रिखें सांडे की नॉटेशन इसमें कैसे इसको करते हैं जानते हैं कि एक के पावर एंटू एक के पावर एंबराबर एक के पावर एंप्लस न जानते हैं जानते हैं पोर एकठेंगा पावर कोने दीट हो किता हो एक टांस्ते हें कोर एक। पॉर समस्ते जैसे 5.6 इंटो 10 का पावर मालों कि 5.6 तो 10 का पावर माइनस 24 दे दिया 24 दे दिया 2 2 10 का पावर प्लस 30 दे दिया 30 दिया इसका वेलों नहीं खांदेंगे, पहरे इसको क्या करें करतें, 5.6 x 2, 2, 6 x 12, 81, 2, 5 x 10, 11, 11.2, 11.2 होगे, अभी माइनस 24, अभी इसको क्या करेंगे, दिखो, माइनस 10 का पाउर माइनस 24, अप्लस 30, कितना होगे, 11.2, क्या बढ़ेगा, बताईए, प्लस 6, इंटू 10 का पाउर कितना होगे, प्लस 6, समझना रहा कि नहीं आ रहा, क्यों प्राप्लम इसमें, ठिक, यह क्या है, मॉल्टिप्लिकेशन होगे, अब आतें इसको डिवीजन, इ बढ़ावान इसमें, अब समझते हैं, इसमें डिवीजन के बारे, सिमिश्यर के दिवीजन, हम जानते हैं कि 1 के पाउर, M अपाँ, 1 के पाउर N बराबर होता है, 1 के पाउर M-N, यसे 2 इंटू 10 के पाउर 5 दे दिया, अपाँ 6 इंटू 10 के पाउर 3 दे दिया, तो कैसे का 2 3 इंटू 10 के पाउर 5 माइनस 10 के पाउर 5 माइनस 3, 1 आपाउर 3 इंटू 10 के पाउर 2 हो जाएगा, समझ में आ रहा है, इसको डिवाइट के जो बेल हो आएगा, उसको अपते हैं, सम्झे आगे दिवीजन, तो प्राब्लम इसमें, चलते हैं आगे की तरफ, दिवीजन इक ओर दर लेते हैं, जैसा आगे 300 अपाउर, 300 अपाउर, 1.5 दे दिया मालो, या 1.5 मत्ता दम असान दिने, पहले से, 6 अपाउर 2 इंटू 6 अपाउर 10 के पाउर 24 दे लिए, और 10 के पाउर माइनस 10 दे लिए, इसका या वैलो निका लिए, क्या करेंगे इसको, स अपाउर 3 जा, 6, 3 हो गया, 2, 3 हो गया, 2, 3 हो गया, 6, यूँपर जैगा, प्लस होगा, 10 के पाउर 24 प्लस 10 के पाउर 10, हो जाएगा, 3 इंटू 10 के पाउर कितना हो गया, 34 हो गया, समझ में आरे कि नहीं आरा, 3, तो यहाँ क्या पर्पॉला इसका जा रहे, के अपार 1 के पावर 1 बराएबर 1 के पार मॉइनस संबशने के नहीं जैसे हैं च्टेए आगे चलते हैं कि सिर्टम प्राब्लाम हा इसका आख प्राब्लमी इसका अब और अदिन्स प्राब्लम और इडिशन्स चानते हैं तो Iraqi करें जिक्ते हो इसमें पॉँप को अधीसन इसी तरह करेंगे कामर कर लेंगे अधोनों को क्या कर लेंगे एड कर लेंगे एड कर लेंगे यह यह सब शोचा क्लास में आगे चरते हैं इसके बारुट शिगनिफीकेंट और में समस्ता है ंधिक क्या होती है जिसे किसी रॉड को मांते हैं इसका में जो मालक है 24.2 मीटर आ गया तो यह जो डिजिट होगी वह एक्टोरेंट डिजिट होगी क्या होगी एक्टोरेंट डिजिट होगी और जो यह डिजिट होगी वह डाउटफूल डिजिट होगी क्यों कि अगर इसको मेजर कर लाए है तो इसका 24.2 भी आ सकता है 22 24 24.3 भी आ सकता है यह जो आगे वाला है यह जो यह जो एलू है यह जो पॉइंट के बार बार वाला यह कॉंसर्ट बाहलू है डाउटफूल डिजिट है 42 24.23 भी आ सकता है 250 ऊप γयरो यह सकते हम कि यह जो 손फे यह कुरेंट भैय्यक मिल में युक्स की ऑन था जो पॉइंट के बार जो जो आप में सकता है भी एक समय कोई Tore पहता है क्या होगी होगी वह क्या होगी एक इसने अधर बाले जो होगा यह जो बहुता है सब्सक्राइब करता है इसके लिए कुछ रूल को समझेंगे ज्यां ना समझेंगे सब्सक्राइब करता है इसके रूल से पहला इसके रूल से इसके रूल से रूल से आज सब्सक्राइब करें ना-पोध कर थो होते हैं कि एक जूबहें के आंथ हो कि यह चा driven भी सब्सक्राइब थो हमें यहां लिक्रेंगे रहें सब्सक्राइब 타 water ना सब्सक्राइब बनाबर क्या होगा एक्यूरेट डिजिट एक्यूरेट डिजिट यानि इस इस प्लस फॉर्स डाउट फूल डिजिट समझने आ रहा है इसके रूल से पहरा है और नान जीरो और सिग्निफिकेंट यतने भी नान जीरो नंबर्स होते हैं क्या होता है सिग्निफिकेंट जैसे 285 इसमें किते सिग्निफिकेंट फिगर होगे थ्री होंगे क्या होंगे थ्री होंगे 296 किता होंगे थ्री होंगे फॉर फाइव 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 और सिग्निफिकेंट फिगर होते हैं सब्सक्राइब होते हैं एक और एक नांपर जैसे 2363 किता सीवेट के गरोगो फोर टू फाइब सिक्सक्राइब इधा सीवेट हो तो समझ में आगे क्लियर रूल लबर पर समझ में आगे रूल लबर सेकेंड समझना रहे था इसमें कोई प्राबलम जो एंसाइटी कोश्चन दिये थे आपको 1.18 1.17 आप करके गुरूप में नर्फ सिग्निट्वरु यह थे फिग्र नहीं होगा तो यासीड था कोई दस्मारों की की बार जो भी डिजेंट आprills गोडिलेंगे तो जिनौ फ्रिंजटी हो एप आरा ससंग जिनौ नाजेरू को ने तो इस सब्सक्राइब कि जो जिरो से सुरुआत हो रही है उसमें देखेंगे कि उसमें ना जिरो डिजिट कितना है उसको कहाएंगे आपका सिंग्निफिकंट जैसे मालग है कि कि यह क्या हो जाया जैसे इसका पिसमें इसमें अगर जिरो बीच में आ रहा है नान जिरो डिजिट की बीच में आ रहा है अगर जीरो नान जीरो डिजिट के बीच में आ रहा है अगर जीरो जो है नान जीरो डिजिट के बीच में आ रहा है फिर फिर से बोले अगर जीरो नान जीरो डिजिट इदर क्या है यह नान जीरो डिजिट है यह क्या जीरो डिजिट है यह क्या जीरो डिजिट है यह क्या ज अगर 0, non 0 digit के बीश में आ रहा है अगर 0, non 0 digit के बीश में आ रहा है तो क्या वह सिक्निफिकन्ट होगा कितनी सीदें हो गःगा, 500, 500, 500, 500, 400, 4000, 6.003 आ गए क्या आपको बताएगे 6.003 आ गए, क्या बताएगे इसमें 4 बताएगे क्या बताएगे 11, 2, 3, 4 यह जो जाएगा इनि फोर सिंग्निफिकेंट फिगर होते हैं पहला रूम यह है कि जितने भी नॉन डिजिट नंबर्स होते हों क्या पूरा सिंग्निफिकेंट फिगर होते हैं दूसरा यह कहता है कि अगर जिरो से स्टार्ट हो रहा है तो जो उसमें नान जिरो डिजिट होगी वही आपका क्या होगा सिंग्निफिकेंट फिगर होगा अगर 0 से start हो रहा है तो पॉइंट के बाद जो non zero digit होगी को यहां को क्या होगी significant figure होगा rule number 3 क्या गह रहा है अगर zero be each में आ रहा है और उसी दोनों किनारे में non zero digit आ रहा है तो पूरा क्या लेंगे आपका 20 में 0 आ रहा है क्या बीच में 0 digit आ रहा है समझ में आगे अब समझता हम नमबर फोछ दहां से समझना प्लीज नहीं अगर जिरो इंड में आ रहा है किसी नमबर के जीरो इंड में आ रहा है तो इसका यह जिरो पैले न यह क्या है नौन जिरो दिजिट है और यह क्या है जिरो दिजिट है इसको हम नहीं लेगे इस जिरो वाले दिजिट को नहीं लेगे इसमें सिम्सेंटवल्वन कितन Corey हो जाएगा वन जिक यह सबически है पर उपने को एक दो तीन चारका कितना हो जाएगा 2-3 up 15-0-0-0-0-0-0-0-0-090-0-0-0-0-0-0-0-0-0-1-0-0-0-0-0-0-0 van mezh जेंगे किता हो जाएगी सिविविट फिर तीन हो जाएंगी थिक फंडेट कोईट जिरू ऑगिया गया है चैनल उप्चिनल अगया है सबस्क्राइब न यहां अगर 100 किमिन फिकर हो जाएगा 3 होगे अगर 100 कोई न फॉइंट कोई अला तो यह बोलेगे 3 अगर 100 आ खो यह क्या नॉनजियों यह क्यों जीन तरही रिजिट और यह क्या होगे अगर 100 पॉइंक और होगी यह पुरण इसे तो सब्सक्राइड होगी यह जो ओडिन फिरी पोईंक जी रहा है तो यह क्यों पॉड़ी पॉइंक जी को जी समय भी नियुक्त इनक प्रणाल सब्सक्राइड चाहिए रूल लॉबर फईज़ अगर माल थेंट इसी के पावर तुरेवा 5 जैसे माले कि 1 x 10 k power 2 औहीं 1 x 10 k power 2 हो गया तरए कि इसको यह significant figure कभी नहीं होता है power तबी significant figure नहीं होता है अमेशा ही वाले हो जाए कि कितो हो आएगा 1 significant figure जैसे 4.3 कहाएगा 4.3 कहाएगा । एक है 4.3 कहाएगा समझ में आ रहेंगे नहीं कि तो सिगनिफिकेंट फिकर हो जाएगा कोई प्रावलम इसमें अब देखना जैसे आगे पावर को कभी भी सिगनिफिकेंट फिकर में नहीं लेते हैं जैसे टेंट के पावर इसको इसको हम नहीं लेंगे इसी को लेंगे क्या होगा यह सिगनिफिकेंट फिकर हो जाएगा समझ नहीं नहीं लास्ट यह रूलमबर शिक्स क्या है अगर कोई वेलू जो है कॉंस्ट वेलू आ रहे या प्योर वेलू आ रहे है क्या वेलू आ रहे है या यह उसका हमें सा सिगनिफिकेंट फिकर जो होता है वो इंफानाइट होता है या अगर प्योर वेलू आ रहे है क्या रहे है यदा यह यदी किसी भी कोई वेलू है जिसका वेलू क्या है आपका प्योर हो या या कास्टेंट वेलू हो तो हम कहेंगे कि इसका जो जैसे सब्सक्राइब हो जाएगा जैसे बनाना इस बनाना यह क्या हो जाएगा समझ में आ रहे हैं हो क्या होते हैं पूरे सिग्निफिकिन फिगर होता है क्या है कि अगर जिरो से स्टार्ट होता है तो उसमें जिरो को नहीं लेंगे लाच समय ज दो नान जिरो होगा जैसे 5005 यह 50.05 यह क्या है इसका भी 4 और इसका भी 4 समझ में आ रहा है कि नहीं कोई प्राब्रम इसमें तो significant figure समझ में आया नहीं उसका बत क्या है तिसरा जो है दो रूल बता है पहला क्या नॉन जिरो डिजिट आप significant figure दूसरा है कि 0 जो preceding होती है और जो उसमें नॉन जिरो डिजिट होती है वही आपका क्या होता है significant figure होता है चौथा यह है कि अगर 0 लास्ट में है इसा सो आ रहा रहा था 100 को क्या बोलेंगे एक significant figure बोलें इसको हम इस 0 को यह क्या non zero डिजिट है यह जिरो डिजिट है और यह क्या है non zero डिजिट है इसा सिर्ट फिकर कितना हो जाएगा एक इस तेन फांजेंड में इस एसा अगर सब्सक्राइब प्याएगा चिकाट्राइब उसकी पावर गवार वागा तो पावर को कभी सिगनिफिकेंट नहीं लिया जाता है हमेशा जो लिया जाता है वो accurate value को लिया जाता है तो इंटू 10 को पौर 5 ये value क्या है कि सिग्निफिकेंट हो जाएगी इस value को हम लेंगे नहीं समझ में आ रहा है कि नहीं ठेख आगे चलते हैं अगर कोई constant value आ रहा है या pure value आ रहा है तो इसका हमेशा जो significant figure होता है वह हमेशा क्या होती सब्सक्राइब क्या होती है infinite significant figure होता है समझ में आ रहा है कोई भी constant value या pure value आ रही है किसी क्या होगा significant figure क्या होगी आपकी क्या होगी इंफाइनाइट इंफिंट फीगर होगी उमीद करता हो क्यों कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा आप इंसाइडी कुश्चन करिएगा को इसाइडी कुश्चन नमबर एक बार 1.181.19 इसे बोलना है 1.181.19 आप इसको करिएगा करें के गुरूप में भीजियेगा थांक्यू एव और आइस रहे आपका दिन सुब हो नेक्स हैंग लेक्ट इस वाटो